हेलो गुड मॉर्निंग बच्चों, तो आपका R S career institute life science में स्वागत है। तो अपन ने एज के बारे में फर्स्ट लेक्चर में पढ़ा था, तो आज हम बात करेंगे किसकी, पेज की। ये क्या है, एज और पेज दो टाइप हैं ELECTROPHORESIS के। एज में अपन बड़े मॉलिक्यूल मतलब जैसे, अ, डीएनए और आरएनए को रन करवाते हैं वो प्रोटीन में, और जो पेज है उसमें अपन प्रोटीन को रन कराते हैं। प्रोपेज में किसमें कराते हैं, प्रोटीन को, पी से पी वर्ल्ड मिला लेना, ये बात समझ आ गई। अब जो पेज है उसके बारे में अपने बात की थी, पॉलीएक्रिलामाइड जेल ELECTROPHORESIS कैसे बनता है वो अपने पीछे वाले लेक्चर में पढ़ लिया था। अब बात करते हैं अपन पेज के दो टाइप, एक होता है नेटिव पेज, एक होता है S D S PAGE, sodium dodecyl sulphate. ये डीनेचुरेंट है, मतलब कुछ ब्रेक डाउन करके जाएगा, इसकी बात आगे करते हैं। फिलहाल अपन बात करते हैं जो पहला टाइप है पेज का, नेटिव पेज। ये क्या करता है कि इसके बारे में एक बार बात करते हैं कि मान लो कोई, अ, प्रोटीन है, वो क्या है, फोल्डेड या फिर ग्लोबुलर। ग्लोबुलर क्या हो गया, मतलब उसमें फोल्डिंग हो गई अच्छे से, मतलब वो क्या है, राउंड, तो वो क्या होगा, साइटोप्लाज्म में सोल्यूबल होगी। क्यों होगी सोल्यूबल ये बताता हूँ। तो एक्चुअली में जो साइटोप्लाज्म है वो क्या है, हाइड्रोफिलिक, तो उसके अंदर मतलब हाइड्रोफिलिक ही डिसोल्व कर सकता है, सोल्यूबल हो सकता है। तो इसमें क्या है, जो फोल्डेड प्रोटीन है उसमें क्या होता है कि हाइड्रोफोबिक अमाइनो एसिड है ना, वो तो प्रोटीन की कोर में अंदर की तरफ चले जाते हैं, मतलब वो दिखते नहीं है, एक्सपोज नहीं होते। और जो सरफेस है उस पर कौन आ जाते हैं, पोलर अमाइनो एसिड आ जाते हैं, मतलब हाइड्रोफिलिस-, हाइड्रोफिलिसिटी कहाँ जाएगी, बाहर। ये बात सुना जिससे प्रोटीन क्या है साइटोप्लाज्म में क्या होगा, सोल्यूबल। तो ये भी पूछा हुआ नेट का क्वेश्चन है कि हाइड्रोफोबिक अमाइनो एसिड कहाँ होते हैं, प्रोटीन की कोर में, और सरफेस पे क्या होते हैं, हाइड्रोफिलिक अमाइनो एसिड या पोलर अमाइनो एसिड। इसके बाद बात करते हैं कि ये मान लो अपने वाला जो जेल है वो था हॉरिजॉन्टल होता है, ये ऊपर क्या है वेल, यहाँ पे अपन सैंपल डालते हैं, जैसे यहाँ पे क्या डालेंगे प्रोटीन, और अपन को बैंड मिला 100 किलो डाल्टन का, कितने का, 100 किलो डाल्टन का। तो इसका मतलब क्या है कि जो मॉलिक्यूलर वेट है, मॉलिक्यूलर वेट है वो कितना है प्रोटीन का, मतलब प्रोटीन का मॉलिक्यूलर वेट पता करते हैं किससे, नेटिव पेज से। ये बात समझ आ गई। अब इसके बाद करते हैं जो सेकंड टाइप है पेज का, वो क्या है, S D S PAGE, sodium dodecyl sulphate. इससे क्या पता करते हैं कि प्रोटीन वो है कितने सब यूनिट से बनती है, ये पता चलता है। मतलब प्रोटीन है वो एक्चुअली में कितने सब यूनिट से मिलके बनी है, ये किससे पता करते हैं, एस डी एस पेज से। ये कैसा पता करते हैं, अभी बात करते हैं। ये ऐसे पता करते हैं कि सबसे पहले, पहले अपन क्या करते हैं, जो बी एम ई है, अपन जो प्रोटीन है उस पर क्या डालेंगे, बी एम ई। क्या डालते हैं, बी एम ई। बी एम ई का मतलब beta mercapto ethanol, S H C S two C S two O H. अभी जो अपने पास बीटा मरकैप्टो एथेनॉल है उसकी स्ट्रक्चर क्या है, S H C S two C S two O H. तो अपन क्या करते हैं, उस पर जो प्रोटीन है उस पर डालेंगे बी एम ई। तो इससे क्या होगा, प्रोटीन क्या हो जाएगी, डी नेचर हो जाएगी। मतलब क्या होता है, बी एम ई क्या करता है, जितने भी पेप्टाइड बॉन्ड है ना उनको छोड़कर, उनको छोड़कर और बाकी जो भी बॉन्ड होंगे ना उनको क्या कर देगी, ब्रेक। ये बात समझ आ गई। तो ये क्या होता है, जिससे क्या होगा, सब यूनिट में डिग्रेड हो जाएगा, मतलब जितनी सब यूनिट से मिलकर बना वो सारी सब यूनिट क्या हो जाएगी, अलग अलग, बस वो अभी दिखेगी नहीं, क्या नहीं होगी, दिखेगी नहीं। ये बात समझ आई। अब ये प्रोटीन कैसे आ गई, लीनियर फॉर्म में आ गई, मतलब सारी जो सब यूनिट है वो अलग अलग हो गई, ये अभी अपन को दिखेगा नहीं, ये हो जाएगा।
फिर इसके बाद अपन क्या डालते हैं, S D S. S D S मतलब सोडियम डोडेसिल सल्फेट, डोडेसिल का मतलब बारह कार्बन, ये बात समझ आ गई। तो ये क्या करता है, प्रोटीन को नेगेटिव चार्ज प्रोवाइड करता है। क्या करता है S D S, negative charge provide करता है। एक्चुअली क्या होता है, जो पॉजिटिव है उस पर जाके एस डी एस बाइंड कर जाता है, जिससे क्या होता है ओनली क्या दिखेगा वहाँ पे, नेगेटिव। तो इसकी स्ट्रक्चर क्या है, सोडियम डोडेसिल सल्फेट की, C S three C S two whole eleven S O four N A. और ये क्या होता है, ये पहले मान लो C S three C S two eleven S O four negative और एन ए प्लस में ब्रेक हो जाता है और एन ए प्लस कहाँ हो जाता है, बाहर निकल जाता है, जिससे क्या है ये प्रोटीन पे कौन सा चार्ज प्रोवाइड करती है, नेगेटिव चार्ज। ये बात समझ आ गई। अब क्या है कि ये जो एस डी एस है वो प्रोटीन को नेगेटिव चार्ज प्रोवाइड कर दिया, तो मान लो वेल के ऊपर अपन प्रोटीन डालेंगे, नीचे कौन सा लगा लेंगे अपन, पॉजिटिव, ऊपर तो प्रोटीन क्या है नेगेटिव। इससे मान लो अपन को दो बैंड है, एक सत्तर का और एक एक तीस का, तो इसका मतलब वो कितनी सब यूनिट से मिलके बना है, दो सब यूनिट से मिलके बना है। तो एस डी एस से क्या पता करते हैं अपन कि प्रोटीन है वो कितने सब यूनिट से मिलके बना है। नेक्स्ट पॉइंट क्या है, यहाँ पे अपन बात कर लेते हैं कि अपने पास हाइड्रोफोबिक अमाइनो एसिड कौन कौन से हैं, तो वो है गावली पी एम डब्ल्यू एफ, मतलब glycine, alanine, valine, leucine, isoleucine, proline, methionine, tryptophan और फेनिल एलेनिन। ये क्या है हाइड्रोफोबिक अमाइनो एसिड, ये आपको याद होना चाहिए। इसके अलावा क्या है एसिडिक अमाइनो एसिड, मतलब जिस पे नेगेटिव चार्ज होगा वो क्या है, डी और ई। डी मतलब एस्पार्टिक एसिड, ई मतलब ग्लूटामिक एसिड। ये जो डी एस्पार्टिक एसिड है इसी का दूसरा बोल देते हैं अपन एस्पार्टेट। एक ग्लूटामिक एसिड है इसी को क्या बोल देते हैं, ग्लूटामेट। बेसिक अमाइनो एसिड तीन है, के आर एच, लाइसिन, आर्जिनिन और हिस्टिडीन। ये बात सुना गई। अब इसके बाद बात करते हैं कि जो बी एम ई है वो किस किस को ब्रेक करेगा, हाइड्रोजन बॉन्ड ब्रेक कर देगा, इलेक्ट्रोस्टैटिक इंटरेक्शन ब्रेक कर देगा, हाइड्रोफोबिक इंटरेक्शन बात कर देगा, डाइसल्फाइड बॉन्ड ब्रेक कर देगा, लेकिन कौन सा बॉन्ड ब्रेक नहीं करेगा, पेप्टाइड बॉन्ड। ये बात सुना गई। अब इसके बाद बात करते हैं कि जैसे मान लो अपना कोई प्रोटीन है उसको नेटिव में रन कराया तो अपन को उसका मोलिकुलर वेट मिला 200 के डी ए का बैंड मिला, मतलब इसका मोलिकुलर वेट कितना प्रोटीन का 200 के डी ए। जब इसको एस डी एस में रन कराया तो अपन को तीन बैंड मिले, 100, 75 और 25। तो आपको सबसे पहला पॉइंट यही होना चाहिए कि ये तीनों का क्या मोलिकुलर वेट 200 हो रहा है, तो देखो एक बार काउंट करोगे तो 200 हो रहे हैं, मतलब ये तीन बैंड ही है बस। ये बात समझ आ गई। तो इसका मतलब कितनी सब यूनिट है, एक दो तीन, तीन सब यूनिट से मिलकर प्रोटीन बनी है। ये बात सुनाई। एक नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे बात करते हैं कि मान लो नेटिव पेज में अपन ने क्या किया, प्रोटीन को रन कराया तो अपन को बैंड मिला 200 के डी ए का, कितने का, 200 के डी ए का। लेकिन जब उसको एस डी एस में रन कराया तो अपन को मिला कितना, 100, 50 और 25, तीन बैंड मिले। पहले आप सबसे पहले ये चेक करो कि इनका मोलिकुलर वेट क्या 200 हो रहा है, तो आप जब चेक करोगे तो नहीं हो रहा, नहीं हो रहा ना, डेढ़ सौ और पच्चीस एक सौ पचहत्तर, मतलब पच्चीस अभी कम है। तो ये जो बैंड है मतलब यहाँ पच्चीस के ऊपर क्या होगा, यहाँ पे दो बैंड होंगे, क्या होंगे, एक दूसरे के ऊपर दो बैंड होंगे, तभी इनका मोलिकुलर वेट क्या होगा 200 के लिए। मतलब यहाँ पे बैंड कितने हैं, चार, एक दिख नहीं रहा, आप कैसे पता करोगे, ये मोलिकुलर वेट काउंट करोगे तब उससे पता चल जाएगा। तो अब ऊपर वाले बैंड को मान लो ये अल्फा सब यूनिट है, नीचे वाले बीटा और लस्म से नीचे वाली गामा, मतलब अल्फा एक है, बीटा एक है और गामा कितनी है दो, तब जाके क्या होगा इनका मोलिकुलर वेट 200 किलो डाल्टन। मतलब इसमें कितनी सब यूनिट होगी, चार सब यूनिट।
ये बात में आई। और इसको लिखेंगे कैसे, अल्फा एक, बीटा एक और गामा कितने हैं, दो, अल्फा बीटा गामा टू। और क्या लिख सकते हैं, चार है मतलब क्या है, टेट्रामर। अगर चारों ही सेम हो तो उसको बोलते हैं होमो, एक भी अलग होगी तो क्या होगा, हेट्रो। लेकिन यहाँ पे तो देखो दो अलग है तो इसलिए नाम क्या है, हेट्रो टेट्रामर। ये बस में या तो ये ऑप्शन में मिलेगा या ये ऑप्शन में मिलेगा। ये नेट का क्वेश्चन है। अब इसके बाद बात करते हैं क्वेश्चन और है, नेटिव पेज में रन कराया तो 120 के डी ए मिला, एस डी एस में कराया तो 40 और 20 के डी ए के मिले, तो मतलब कितनी सब यूनिट से मिलके बना है। तो आप पहले ये चेक करो इन दोनों का मोलिकुलर वेट क्या 120 है नहीं है। तो आप देखो कैसे कैसे अपन क्या कर सकते हैं, ये ऑप्शन दे रखा है होमो टेट्रामर, हेट्रो टेट्रामर, हेट्रोट्राइमर और हेट्रो पेंटामर। तो कैसा हो सकता है कि 40 के दो और 20 के दो हो, तो हो जाएगा ना 120, 40 40 80 और 20 20 40, तो ये हो गया 120। या तो ये हो सकता है ये हो सकता है चालीस चालीस बीस बीस, मतलब अल्फा टू और बीटा टू। इसको मान लो अल्फा से लिख दो और नीचे वाले को बीटा से लिख दो, मतलब अल्फा के दो और बीटा के दो, तो इसको चार सब यूनिट है इसलिए टेट्रामर। और देखो अलग अलग है, ये अलग है, ये अलग है, इसलिए हेट्रो टेट्रामर, ये आंसर हो सकता है। लेकिन यहाँ पे एक आंसर और हो सकता है, कैसे कि मान लो चालीस ले लिया और बीस अपन ने कितनी बार ले लिया, चार बार, तो हो जाएगा एक सौ बीस, चालीस साठ अस्सी सौ एक सौ बीस। तो इसको ऐसे भी लिख सकते हैं अल्फा बीटा फोर। तो अब कितनी सब यूनिट है, पाँच, एक दो तीन चार पाँच, तो पेंटामर हो गया। और अलग अलग है, देखो ये एक अलग है तो इसलिए हेट्रो पेंटामर, या फिर इसको क्या लिखते हैं, इसको अल्फा लिखते हैं, इसको बीटा, तो अल्फा बीटा फोर। इसके दो आंसर है, ये बात में आई। पर आपको वो ऑप्शन में या तो एक ही देगा, अगर दोनों देगा तो एक ऑप्शन और बनाना पड़ेगा उसको बी एंड डी। ये बात में आई, ये नेट का क्वेश्चन है। अब इसके बाद बात करते हैं क्वेश्चन और है, लीनियर, ओपन सर्कुलर और सुपर कॉइल डीएनए। तो आपको ये जेल में रन कराया तो आपको पता करना है कि ये ऊपर वाला बैंड किसका होगा, इससे नीचे वाला बैंड और इसके नीचे वाला बैंड किसका होगा। तो जो सबसे बड़ा होता है ना वो ऊपर ही रह जाता है, ऊपर ही रह जाता है क्योंकि वो आगे नहीं जा पाता, उसको बाधा बहुत मिलती है। और जो सबसे छोटा डीएनए होगा ना वो आगे चला जाएगा। तो जो सुपर कोइल डीएनए होता है ना, मतलब बहुत ज़्यादा कोइलिंग होगी, मतलब वो बहुत छोटा हो गया, तो मतलब ऐसा मान लो ये क्या है सर, ये super coil DNA. Open circular का मतलब क्या है, वो थोड़ा सा बड़ा, और लीनियर का मतलब ऐसे। तो इनमें सबसे बड़ा कौन सा होगा, ये। तो सबसे ऊपर कौन मिलेगा, लीनियर डीएनए ऊपर मिलेगा, उससे नीचे सर्कुलर, और सबसे आगे कौन चला जाएगा, सुपर कोइल्ड, क्योंकि ये साइज में क्या है, छोटा। ये बात में एक क्वेश्चन हो रहा है यहाँ पे कि मान लो एक हंड्रेड किलो डाल्टन का डीएनए और एक सर्कुलर डीएनए, तो आगे कौन मिलेगा और पीछे कौन मिलेगा। तो जो छोटा है वो क्या आगे चला जाएगा, तो मतलब हंड्रेड किलो डाल्टन है वो सर्कुलर है इसलिए छोटा है, इसलिए ये आगे मिलेगा, और जो लीनियर है वो पीछे मिलेगा। ये बात समझ आ गई। इसके अलावा एक और है यहाँ पे अपन बात करते हैं जेल ELECTROPHORESIS के अंदर ही टेम्परेचर ग्रेडियंट जेल ELECTROPHORESIS, इसकी बात बात करते हैं। तो इसमें क्या है कि अपने मान लो कोई, इसमें अपने क्या किया, प्रोटीन ली हंड्रेड किलो डाल्टन की, तो एक चैम्बर का उसका टेम्परेचर हाई टेम्परेचर का सिक्सटी फाइव डिग्री सेल्सियस और एक का लो टेम्परेचर थर्टी फाइव है डिग्री सेल्सियस। तो ये तो मतलब आंसर हो गया। अभी क्वेश्चन क्या आएगा आपको मैं ये बताता हूँ। तो वो ये टेम्परेचर नहीं देगा, वो क्या देगा, बैंड देगा, एक तो ऊपर बैंड एक नीचे बैंड। तो आपको ये बताना है कि इसमें टेम्परेचर कितना हो सकता है और इसमें कितना हो सकता है। तो यहाँ पे देखो ऊपर ही रह गया, मतलब इसकी साइज़ क्या है बड़ा, मतलब क्या होगी, कोई लीनियर प्रोटीन होगी। और यहाँ पे मान लो ये थर्टी फाइव डिग्री सेल्सियस और ये बात समझ आ गई। यहाँ पे बात करते हैं तो यहाँ पे क्या है कि ये देखो यहाँ पे मतलब कोई बड़ी प्रोटीन हो गई, यहाँ पे छोटी प्रोटीन हो गई। तो जो कम टेम्परेचर है ना उस पर प्रोटीन क्या रहती है, ग्लोबुलर। क्या रहती है, ग्लोबुलर। और ज़्यादा टेम्परेचर पे क्या हो जाती है, लीनियर। तो जब ग्लोबुलर होगी तब कहाँ आएगा बैंड, नीचे, क्योंकि वो आगे चली जाएगी। और जब मान लो टेम्परेचर ज़्यादा होगा तो उसमें क्या हो जाएगी, मिसफोल्डिंग, और वो क्या हो जाएगी, लीनियर। तो बैंड कहाँ आएगा, ऊपर, मतलब पहले ही आ जाएगा। तो मतलब यहाँ हाई टेम्परेचर होना चाहिए और यहाँ पे लो टेम्परेचर होना चाहिए। देखो यहाँ पे ऑप्शन में देखो, इन दोनों यहाँ पे लो है, यहाँ पे हाई है, यहाँ पे हाई है, यहाँ पे लो है, ये क्या है, आंसर। यहाँ पे दोनों पे सेम टेम्परेचर नहीं, क्योंकि बैंड ही अलग अलग आए हैं और पॉसिबल ही नहीं है, ये भी आंसर नहीं है। तो ज़्यादा टेम्परेचर प्रोटीन मिसफोल्ड हो जाती है और वो क्या हो जाती है, लीनियर। इससे उसका साइज़ बढ़ जाता है और बैंड कहाँ आता है, ऊपर। ये बात में तो बैंड ऊपर आने का मतलब क्या है, लीनियर। लीनियर कब होगी, हाई टेम्परेचर पर। और ये बैंड नीचे आने का मतलब क्या है, वो ग्लोबुलर। ग्लोबुलर कब होगी, लो टेम्परेचर पर। चार नंबर नेट का क्वेश्चन है, ये बात समझ आ गई। इसके अलावा एक और है, इसी टेक्निक की बात करते हैं, temperature gradient gel electrophoresis T G G E. तो क्या है कि टेम्परेचर है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल मिसफोल्डिंग, मतलब टेम्परेचर ज़्यादा तो मिसफोल्डिंग ज़्यादा और साइज़ भी ज़्यादा, मतलब ये तीनों क्या है, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल। बैंड कहाँ आएगा, ऊपर, स्टार्टिंग में ही आ जाएगा। इसके बाद बात करते हैं कि मान लो अपने यहाँ पे सैंपल लिया प्रोटीन का और यहाँ पे टेम्परेचर लगाने के लिए कुछ रख दिया टेम्परेचर रेगुलेटर, यहाँ पे ट्वेंटी डिग्री सेल्सियस और यहाँ पे सेवेंटी डिग्री सेल्सियस पर। तो यहाँ से क्या होगा, टेम्परेचर धीरे धीरे बढ़ेगा ऐसे। तो देखो इससे क्या होगा कि बैंड यहाँ पे मान लो यहाँ पे प्रोटीन एकदम ग्लोबुलर थी तो बैंड यहाँ आएगा, मतलब ये ऐसे नीचे आएगा। और बाद में क्या होगा कि प्रोटीन जैसे जैसे टेम्परेचर बढ़ेगा प्रोटीन क्या हो जाएगी, मिसफोल्ड और लीनियर हो जाएगी। तो बैंड धीरे धीरे क्या आने लग जाएंगे ऊपर। मान लो यहाँ पे टेम्परेचर बहुत ज़्यादा है तो मिसफोल्डिंग ज़्यादा होगी, तो जिससे उसका साइज़ बढ़ जाएगा तो बैंड कहाँ जाएगा ऊपर। तो बैंड कैसे मिलेंगे ऐसे, यही क्या है टेम्परेचर ग्रेडियंट जेल ILECTROPHORESIS। तो आपको आज का लेक्चर समझ में आया होगा, नेक्स्ट लेक्चर की बात करेंगे। और अगर आपको आज का लेक्चर अच्छा लगा हो तो like comment and subscribe. Thank you बच्चों।